बहन Mayawati ने Eid उल फितर के मौके पर देशवासियों को दिया बड़ा संदेश, मुस्लिम समाज को लेकर कही ये बड़ी बात। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, मैं हूं paragmahendra, आप देख रहे हैं nationalchaupal। आपको बता दें कि आज Eid उल फितर के मौके पर देश दुनिया के तमाम लोगों ने एक दूसरे को बधाइयां दी और ऐसे में आपको बता दें कि लगातार सोशल मीडिया पर हमको ट्रेंड देखने को मिला, जहां पर Eid के मौके पर लोगों ने एक दूसरे को बधाइयां दी। इसी को लेकर आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन Mayawati जी, इन्होंने भी Eid उल फितर के इस मौके पर देश और दुनिया को अपना बड़ा संदेश दिया है। आखिर उन्होंने क्या कहा, आइए देखते हैं। यूपी व समस्त देशवासियों तथा देश दुनिया में रहने वाले सभी भारतीय भाई बहनों व उनके परिवार वालों को Eid उल फितर की दिली मुबारकबाद एवं शुभकामनाएं। रमजान के एक महीने के रोजे के बाद Eid की खुशी में अपने गरीब जरूरतमंद पड़ोसियों का भी जरूर ख्याल रखें, इसी में असली खुशी है। बहन Mayawati ने अपने इस ट्वीट से साफ तौर पर यह बात कही कि देश और दुनिया के तमाम उन लोगों को Eid के मौके पर मुबारकबाद और शुभकामनाएं, और साथ ही साथ खास तौर पर उन्होंने इस मुबारकबाद को लेकर देशवासियों और उत्तर प्रदेश की जनता को बधाइयां दी है। आपको बता दें कि रमजान के एक महीने के इस पूरे अंतराल के अंदर में जिस प्रकार Eid का ये मौका आता है, एक खुशी का माहौल होता है, इस खुशी के माहौल को अपने पड़ोसी के साथ में जरूर बांटे और एक हर्षोल्लास के साथ में साथ ही साथ एक भाईचारे के साथ इस पूरे मौके को, इस पूरे उत्सव को मनाया जाए। ऐसी भी बड़ी बात बहन Mayawati ने इसे अपने ट्वीट के माध्यम से दी। आपको बता दें कि जिस प्रकार उत्तर प्रदेश के अंदर में राजनीति गरमाई हुई है, भारतीय जनता पार्टी, समाजवादी पार्टी अपने राजनीतिक पैतरे को लेकर मैदान में नजर आ रही है। ऐसे में बहुजन समाज पार्टी भी कहने के अपने सियासी मैदान में देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि होने वाले नगर निकाय चुनाव के अंदर में अगर हम देखें, भारतीय जनता पार्टी जिस प्रकार मुस्लिम समाज को कहने के एक टारगेट करते हुए नजर आ रही है, ऐसा भी साफ तौर पर समझ में आ रहा है। दूसरी ओर देखें तो जिस प्रकार अब समाजवादी पार्टी ने अपने जो स्टार प्रचारकों की जो लिस्ट को जारी किया है, वो तमाम 40 स्टार प्रचारकों के अंदर में ए, हमको कहने के मुस्लिम समाज के लोग या फिर मुस्लिम समाज को कोई व्यक्ति नजर नहीं आ रहा है। और ऐसे में अगर बात करेंगे बहुजन समाज पार्टी की, तो बहन Mayawati ने इस Eid के मौके पर तमाम उत्तर प्रदेश के मुस्लिम समाज को बड़ा तोहफा दिया है। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, मुस्लिम समाज को बहन Mayawati ने बड़ा तोहफा दिया है। तमाम जो 10 प्रत्याशी जो मेयर के चुनाव के होने वाले हैं, उन 10 में से जो 6 प्रत्याशी है, तमाम ये 6 प्रत्याशी मुस्लिम समाज से है। यानी साफ तौर पर यह समझ में आता है कि 100 में से 60% जो प्रत्याशी रहेंगे वो मुस्लिम समाज से रहेंगे और बाकी 4 वो अन्य समाज से रहने वाले हैं। ऐसा बड़ा तोहफा Eid के मौके पर बहन Mayawati जी उत्तर प्रदेश की इस जनता को दिया है। और आने वाले समय के अंदर में जो निर्णायक परिण-, परिणाम होंगे, जो दिलचस्प और आश्चर्य, आश्चर्यजनक जो परिणाम होने वाले हैं, ये देखना दिलचस्प होगा कि किस प्रकार ये जो बड़ा विश्वास बहुजन समाज पार्टी ने, बहन Mayawati ने मुस्लिम समाज पर दिखाया है, आखिर इसका क्या प्रतिफल होगा, क्या इसका परिणाम होगा? और इस Eid के मौके पर जिस प्रकार बधाइयां देते हुए बड़ा तोहफा मुस्लिम समाज के उत्तर प्रदेश के अंदर में खासतौर पर बहन Mayawati जी ने दिया है, इसको लेकर आप क्या सोचते हैं, क्या आपकी प्रतिक्रिया है? और देश और दुनिया से जिस प्रकार Eid के मौके पर एक हर्षोल्लास का माहौल है और इस हर्षोल्लास के माहौल माहौल को लेकर जिस प्रकार अलग अलग तरीके से भारतीय जनता पार्टी हो, समाजवादी पार्टी हो, उत्तर प्रदेश के अंदर में जो राजनीति कर रही है, इसको लेकर आप क्या सोचते हैं, क्या आपकी प्रतिक्रिया है? प्रतिक्रिया लिखकर कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। बने रहे nationalchaupal के साथ, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।